नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है StudyGlows पर और मैं हूँ आपका दोस्त दीपक। Daily current affair के सेशन में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज सप्ताह की शुरुआत हम लोग करने जा रहे हैं। सबसे पहले मोटिवेशनल कोट आप लोगों के लिए है, एक मिनट की सफलता वर्षों की असफलता की कीमत चुका देती है। याद रखिए कि जब संघर्ष का दौर आपके जीवन में होगा तो कोई भी व्यक्ति आपके साथ में खड़ा नहीं होगा, उस नाव को आपको ही पार लगाना पड़ेगा। और याद रखिए कि राम जी ने वनवास काटकर ही अपने आप को साबित किया था, तो ठीक उसी तरह आप लोगों को भी अपने आप को साबित करना पड़ेगा और उसके बाद जो सफलता आप लोगों को मिलेगी उसकी खुशी बेशुमार होगी और बधाई देने वालों का तांता लग जाएगा। तो केवल वो एक मिनट के अंदर आपको जो सफलता मिलेगी वो आपकी असफलताओं की कीमत चुका दे। तो याद रखना, आप लोगों को सफल होना है, किसी भी कीमत पर यू टर्न नहीं लेना है। जय जयकार हमेशा सफल व्यक्ति की होती है और हमेशा उगते हुए सूरज को सलाम किया जाता है। तो आप लोगों को सफलता की ओर बढ़ना है और हर दिन जो है वो आपका संघर्ष का दिन होता है। हर दिन को आप लोगों को इस तरीके से जीना है कि मुझे एक ना एक दिन वो सफलता जरूर हासिल करनी ही होगी। तो चलिए शुरू करते हैं हम लोग। न्यूज ऑफ the day क्या कहती है कि राहुल द्रविड़ जो हैं वो इंडियन टीम के नए कोच अपॉइंट किए गए हैं और बहुत ही बेहतरीन न्यूज है ये। मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में ये बताइएगा कि इंडियन जो वुमेन्स क्रिकेट टीम है इनके कोच कौन है, ये मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, क्योंकि रिसेंटली दो तीन महीने पहले ही उनका अपॉइंटमेंट हुआ है। जब भारत का जो महिला टीम है भारत की, उनका जब श्रीलंका दौरा था तो तब उनका अपॉइंटमेंट हुआ था। यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि बैठे क्या हो नाचो, तो राहुल द्रविड़ जो हैं इनका अपॉइंटमेंट हुआ है एज ए न्यू कोच। यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि जब मैं इस न्यूज को पढ़ रहा था तो एक कमेंट जो था वो वहां पर शो हो रहा था कि Rahul Dravid to take over team India's head coach. तो यहां पर क्या ये इंपॉर्टेंट है? इससे बेहतरीन जो इंपॉर्टेंट है वो ये है कि दुख भरे दिन बीते रे भैया अब सुख आयो रे। तो राहुल द्रविड़ जो हैं वो अभी वर्तमान के अंदर हैदराबाद में एक क्लब के अंदर ट्रेनिंग दे रहे हैं और अब इनको इंडिया का हेड कोच जो है वो अपॉइंट कर दिया गया है। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, जो भी आपकी Queries है वो मुझे पूछ सकते हैं। इसके साथ में ही लेक्चर की pdf विद आंसर्स आप लोगों को Deepak Indora official Telegram channel पर अवेलेबल करवा दी जाती है और क्विज जो भी हम लोग क्वेश्चंस कवर करते हैं उनका क्विज भी आप लोगों के लिए अवेलेबल रहता है। 18 अक्टूबर के बेहतरीन करंट अफेयर को हम लोग शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ में। पहला क्वेश्चन ही जबरदस्त है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2021 में भारत का कौन सा स्थान है। स्थान जानने से पहले आप लोग ये जान लीजिए कि भारत के द्वारा इस रिपोर्ट को सिरे से खारिज कर दिया गया है।
हमने लास्ट सेशन के अंदर न्यूज़ ऑफ़ द डे के अंदर कवर किया था कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स को बताते हुए एजेंसी के द्वारा भारत का गलत मैप जो था वो भी शो किया गया था। तो हो सकता है कि शायद हमारी ही आवाज़ जो थी वो इंडियन गवर्नमेंट तक पहुँच गई होगी, लेकिन ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे तो व्यूज़ ही कम है तो इंडियन गवर्नमेंट तक ये आवाज़ कैसे पहुँची होगी? लेकिन इंडिया ने इस बात का भी अपोज किया है कि भारत का जो मैप है, पहली बात तो वो गलत क्यों शो किया गया है और भारत को इसमें 101 रैंक जो है 101 ये रैंक हासिल हुई है। इससे पहले भारत की रैंक 94 थी। क्या भारत जो है वो पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल इनसे भी ज़्यादा जो है वो गया गुजरा है? इन्हीं कारणों को देखते हुए भारत के द्वारा इस रिपोर्ट को सिरे से खारिज कर दिया गया है। लेकिन अब आप लोगों के मन में यह क्वेश्चन होगा कि क्या ये एक ऑथेंटिक रिपोर्ट है? जी हाँ, बिल्कुल ये इसको सिरे से खारिज करने का सबसे बेहतरीन जो कारण है वो यही है कि ये एक क्या है कि ऐसी ग्लोबल एजेंसी के द्वारा इसको नहीं रिलीज़ किया गया है जिसको वर्ल्ड वाइड माना जाता हो। जैसे वर्ल्ड बैंक की हम लोग बात करें, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की बात करें, तो उनके द्वारा इस रिपोर्ट को जारी नहीं किया गया है। एक एजेंसी के द्वारा जो कि एक कंट्री लेवल पर काम करती है, उसी के द्वारा इसको रिलीज़ किया गया है। तो भारत की रैंक जो है वो 101 है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है, इसने भारत भारत की जो रैंक है वो स्लिप हुई है। कितनी स्लिप हुई है कि भारत जो है वो 101वीं रैंक पे आ गया है, लेकिन भारत जो है वो पाकिस्तान, नेपाल और बांग्लादेश से भी पीछे है। तो भारत की रैंक 101 है, नेपाल की 76 है, बांग्लादेश की 76 है, म्यांमार की 71 है और पाकिस्तान की 92 है। भारत जो है इसमें ये येलो जो दिख रहा है वो भारत है और भारत को सीरियस कंट्रीज़ के अंदर रखा गया है। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स, क्या भारत में वाकई में इतनी भुखमरी है? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इसीलिए भारत के द्वारा इस रिपोर्ट को खारिज कर दिया गया है। यहाँ पर जिस मैप पर भारत के द्वारा अपोज किया गया है, उस मैप के अंदर अक्साई चीन जो है, जिस पर चीन ने 1962 के अंदर कब्जा किया था, उसी मैप को भारत के द्वारा क्या किया गया है, अपोज किया गया है, क्योंकि ये जो है पोर्शन ये चाइना के अंदर दिखाया गया है। नेक्स्ट देखिए आप लोग कि ये एक एनुअल रिपोर्ट है जो कि ग्लोबली, रीजनली और नेशनल लेवल पर रिलीज़ की जाती है। तो टोटल 116 कंट्रीज़ के अंदर भारत की जो रैंक है वो है 101। नेपाल की रैंक हम लोगों ने देख ली है, नेपाल और बांग्लादेश की दोनों की सेम रैंक है, म्यांमार की 71 है और पाकिस्तान की जो रैंक है वो 92nd प्लेस पर है। इस रैंक के अंदर जो टॉप रहा है वो है चाइना, ब्राजील, कुवैत। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इसमें जितने भी डेवलप्ड नेशंस हैं, यूएसए की हम लोग बात करें, कनाडा की बात करें, उन देशों की रैंक कहाँ पर है, तो उन देशों को इस रैंक के अंदर बेसिकली शामिल ही नहीं किया गया है। तो मैक्सिमम डेवलपिंग नेशन जो हैं वो इसके अंदर शामिल हुई है। और बात कर रहे थे हम लोग एजेंसी की, तो आयरलैंड की एजेंसी है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं वेल्ट हंगर हाई लाइफ जो है इनके द्वारा इस रिपोर्ट को जारी किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि recently National Commission for Protection of Child Rights इसके जो हेड हैं वो कौन बनाए गए हैं? तो प्रियंक कानूनगो जो हैं इनका री अपॉइंटमेंट हुआ है। यहाँ यदि आप लोग साइट को विजिट करेंगे तो आप लोग पाएँगे कि ये जो है ये 2005 के एक्ट के तहत निर्मित किया गया था 2007 के अंदर। तो मार्च 2007 के अंदर National Commission for Protection of Child Rights के लिए ये कमीशन एस्टेब्लिश किया गया था मार्च 2007 के अंदर। और इसमें पॉक्सो जो एक्ट है 2012 के अंदर निर्मित किया गया था वो भी इसके अंदर ही इंक्लूड होता है। तो वन डे एग्जाम में पहली बात तो आप लोग इसकी फुल फॉर्म जो है वो जरूर याद रखिए, the protection of child children from sexual offence. तो 2012 के अंदर ये एक्ट आया था, फुल फॉर्म आप लोग जरूर याद रखना। और इसके लिए 18 ईयर्स के जो चाइल्ड है, यानी कि इससे कम के जो बच्चे हैं उनके साथ में जो सेक्सुअल ऑफेंस होते हैं उनको इस गिनती में गिना जाता है। लेकिन यहाँ पर some symptoms of sexual abuse के कुछ सिम्टम्स हैं। जैसे हम लोग इसकी बात करें तो poor attendance of child in school, यदि मान लीजिए कि बच्चा काफी दिनों से स्कूल के अंदर एब्सेंट है तो हो सकता है कि कहीं ना कहीं ये रीजन हो सकता है। तो इन्हीं सारे सिम्टम्स को यदि कंबाइंड कर लिया जाए तो कहीं ना कहीं एक रिजल्ट सामने निकल कर आता है जिसको सेक्सुअल ऑफेंस की गिनती में गिना जा सकता है। तो उसी साइट पर ये सारे सिम्टम जो हैं वो दिए गए हैं, तो आप लोग इन पर एक बार जरूर नजर डालिएगा। तो प्रियंक कानूनगो जो हैं वो वापस से री अपॉइंट किए गए हैं और सेकंड टर्म इनका इस बार रहेगा। चलिए हम लोग बात करें National Commission for Protection of Child Rights establish किया गया था 2007 के अंदर, हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली में और प्रेसिडेंट प्रियंक कानूनगो को बनाया गया है। थर्ड क्वेश्चन देखिए कि World Students Day doctor APJ Abdul Kalam Jayanti जो है ये कब सेलिब्रेट की गई है? तो अब्दुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम की जो जयंती है वो रिसेंटली 15 अक्टूबर को जयंत सेलिब्रेट की गई है as a World Student Day. तो आप लोग इसको बड़े अच्छे से याद रखना, यहाँ पर वर्ल्ड है नेशनल नहीं है, ठीक है। चलिए यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि भारत की फॉर्मर प्रेसिडेंट ये रहे हैं और 15 अक्टूबर 15 अक्टूबर 1931 के अंदर ही इनका जन्म रामेश्वरम तमिलनाडु के अंदर हुआ था और ये भारत के 11वें राष्ट्रपति बने थे। थीम इस बार की देख सकते हैं, learning from people, planet, prosperity and peace, ये जो है वो इस बार की थीम है। और अब जो है वो नाइनटीन्थ बर्थडे है, मतलब नब्बेवां इनका जन्म दिवस है 15 अक्टूबर 2021 को। टॉप फाइव डेज हम लोग देख सकते हैं, international day for disaster reduction ये 13 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है।
वर्ल्ड अर्थराइटिस डे जो है वो 12 October को, international day of the girl child बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना 11 October को, और नेशनल पोस्टल डे जो है वो 10 October को, वर्ल्ड मेंटल हेल्थ डे जो है, हेल्थ डे वो 10 October को सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मिडोली केला, मैंने आप लोगों को बताया है कि जीआई टैग की अभी बारिश हो रही है और उसी बारिश के अंदर एक बूंद है, कौन सी? गोवा का केला है, मिडोली केला गोवा का, और गोवा की मिर्च जो है इसे भी जीआई टैग दिया गया है। ध्यान रखना भारत के अंदर एकमात्र जीआई टैग सेंटर, याद रखना जीआई टैग सेंटर जो है वो कहां पर स्थित है? गोवा एयरपोर्ट पर स्थित है। यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि इसको जीआई टैग दिया गया है। ये केला गोवा में उपलब्ध सबसे लोकप्रिय और स्वादिष्ट केला है। केला प्रोडक्शन के अंदर साउथ की जो स्टेट्स हैं वो हमेशा अव्वल रहते हैं और इसीलिए पूरे विश्व के अंदर केला उत्पादन में भारत की दूसरी रैंक है और भारत के अंदर आंध्र प्रदेश जो है वो सर्वाधिक केला उत्पादक राज्य है। गोवा का एस्टेब्लिश किया गया था तेरह तीस मई उन्नीस सौ सत्तासी को। कैपिटल है पणजी और इसके साथ में ही चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा कौन है? प्रमोद सावंत जो है वो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। गवर्नर कौन है? P S Sreedharan Pillai. Chief justice हैं दीपांकर दत्ता। दो नेबरिंग स्टेट्स हैं गोवा के, महाराष्ट्र है और कर्नाटका है। यहां पर लोकसभा सीट्स कितनी है? दो है। राज्यसभा सीट्स एक है, असेंबली सीट फोर्टी है। ठीक है, तो गोवा जो है वो भारत का सबसे छोटा राज्य है। टॉप फाइव जीआई टैग की हम लोग बात करें तो अलीबाग व्हाइट अनियन जो है वो महाराष्ट्र का है, फिर कश्मीर का विलो बैट है, राजस्थान की सोजत की मेहंदी है, असम के जुडिमा राइस वाइन है, फिर मध्य प्रदेश के चिन्नौर राइस हैं। ये आप लोग जीआई टैग जरूर याद रखना, मैच करने के लिए एग्जाम में क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। Which country, uh, sorry, which company has been given the status of Maharatna? तो रिसेंटली आपको पता होगा कि पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड जो है इसको क्या दिया गया है? महारत्न का दर्जा दिया गया है और ये भारत की ग्यारहवीं महारत्न कंपनी बन चुकी है स्पेशल क्राइटेरिया को लेकर। स्पेशल क्राइटेरिया के अंदर इन्वेस्टमेंट, टर्नओवर, कई सारे क्राइटेरिया जो हैं वो गिने जाते हैं। तो पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो है वो भारत की महारत्न कंपनी बन चुकी है। मिनी रत्न कंपनीज कितनी हैं? 16 जो है वो भारत के अंदर मिनी रत्न कंपनीज हैं। एस्टेब्लिश किया गया था जुलाई 1986 को। हेडक्वार्टर्स है न्यू दिल्ली के अंदर। चेयरमैन एंड एमडी कौन है? रविंद्र सिंह ढिल्लो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि मिस, मिस अर्थ इंडिया 2021 का खिताब जो है वो किसने जीता है? तो रिसेंटली जो है ये खिताब जीता गया है। यहां पर आप लोग देख सकते हैं राशमी मधुरी। राशमी मधुरी के द्वारा ये मिस अर्थ 2021 का ये खिताब जीता गया है। कहां से इनका संबंध? बेंगलोर से इनका संबंध है। लेकिन इसके साथ में ही वंशिका परमार जो हैं, जो कि हिमाचल प्रदेश से आती हैं, इन्होंने भी टाइटल जीता है ब्यूटी विथ रेस्पॉन्सिबिलिटी 2021 का।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय बैंक संघ के नए अध्यक्ष जो हैं वो कौन बने हैं? तो अतुल कुमार गोयल जो हैं वो भारतीय बैंक संघ के नए अध्यक्ष बने हैं। काम है इसका कि जितने भी कमर्शियल बैंक्स हैं उनको रेगुलेट करने का काम है, मतलब उनके लिए जो नियम निर्धारित होते हैं ये इंडियन बैंक्स एसोसिएशन के द्वारा ही निर्धारित किए जाते हैं। तो रिसेंटली अतुल कुमार गोयल जो हैं वो इसके प्रेसिडेंट अपॉइंट किए गए हैं। आईबी की यदि हम लोग बात करें तो इंडियन बैंक एसोसिएशन को एस्टेब्लिश किया गया था 26 सितंबर 1946 को। हेडक्वार्टर्स है मुंबई के अंदर और चेयरपर्सन अतुल कुमार गोयल अपॉइंट कर दिए गए हैं। बड़ा ही बेहतरीन कदम जो है वो हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा लिया गया है। क्या है वो कदम? गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो है इनको पॉलिटिक्स के अंदर इलेक्शन लड़ने में प्रतिबंध लगा दिया गया है हरियाणा सरकार के द्वारा। आप लोगों को पता होगा कि हरियाणा गवर्नमेंट जो है वो पिछले एक साल से, एक साल बहुत लंबा टाइम पीरियड होता है, एक साल से जो किसान आंदोलन है वो हरियाणा के अंदर चल रहे हैं और अब जो है कई ऐसे गवर्नमेंट पर्सन्स हैं जो कि उस प्रोटेस्ट के अंदर इन्वॉल्व हो रहे हैं और तो उसी नजरिए को देखते हुए ये जो है पार्टिसिपेशन पॉलिटिक्स के अंदर ये रोक दिया गया है हरियाणा गवर्नमेंट के द्वारा। तो काफी अच्छा कदम भी है। देखिए आप लोगों को एक शेड्यूल याद होगा, शेड्यूल 10, दसवीं अनुसूची को बावनवा संविधान संशोधन करके 1985 के अंदर ऐड किया गया था। जो भी दल बदल करते हैं तो दल बदल पर रोक लगाने के लिए एंटी डिफेक्शन लॉ जो है वो इसके तहत ही आता है और दल बदल पर रोक लगाने के लिए ही दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया था भारतीय संविधान के अंदर। हरियाणा की कैपिटल है चंडीगढ़। मनोहर लाल खट्टर जो है वो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं, गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय और हरियाणा के चीफ जस्टिस रविशंकर झा हैं। फोक डांसेस आप लोग देख सकते हैं, मैंने पहले भी कई बार बताया आप लोग को। इसके साथ देखिए आप लोग फाग, आ, फाग है, फिर है सॉन्ग डांस और छेती, ठीक है, ये तीन जो हैं वो डांस फॉर्म्स हैं हरियाणा की। इसके साथ में खोरिया, ये तो तीन तो फेमस हो गई, फिर धमाल है, डफ है, घूमर है, झूमर है, ठीक है। फाइव नेबरिंग स्टेट्स हैं, यूपी है, राजस्थान है, पंजाब है, हिमाचल है और उत्तराखंड है। तो हरियाणा के अंदर लोकसभा सीट है 10, राज्यसभा सीट है 5 और असेंबली सीट कितनी है, 19 है, 90 है सॉरी। नेशनल पार्क कौन से हैं, यहाँ पर आप लोगों को ध्यान रखना है कि अभी भारत के अंदर वेटलैंड जो हैं वो टोटल 46 बन चुके हैं। रिसेंटली हरियाणा और महाराष्ट्र के अंदर, सॉरी हरियाणा और गुजरात के अंदर दो जो थे वो वेटलैंड्स अनाउंस किए गए थे। उनमें से एक तो है सुल्तानपुर और दूसरा मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Where in Haryana the war of Mahabharat was fought, तो कौन सा क्षेत्र था वो, तो वो था कुरुक्षेत्र। इसके साथ में ही which city of Haryana is called the millennium city of India, तो गुरुग्राम जो है जहाँ पर भारत का पहला ग्रेन एटीएम स्थापित किया गया था और ग्रेन एटीएम गुरुग्राम के अंदर ही स्थापित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखिए, अमी हंटर जो हैं ये क्या बनी है? फीमेल क्रिकेटर हैं जिनका संबंध कौन से देश से है और इन्होंने खिताब कौन सा हासिल किया है? Youngest one day international century इन्होंने मारी है। तो आयरलैंड से इनका संबंध है। भारत के द्वारा भी मिताली राज जो है, उन्होंने 1999 के अंदर सेंचुरी सबसे कम उम्र के अंदर मारी थी और उन्हीं का रिकॉर्ड जो है, वो एमी हंटर के द्वारा तोड़ दिया गया है। तो इनका जो है, वो कौन सा है? सोलवा जन्म दिवस है। तो 16 बर्थडे जो है, वो सेलिब्रेट किया जा रहा है और इन्होंने 121 रन बनाए हैं जिम्बाब्वे के खिलाफ। तो मिताली राज जो हैं, उनका रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया है और मिताली राज को हम लोग लेडी तेंदुलकर के नाम से भी जानते हैं। मिताली राज ने आयरलैंड के खिलाफ ही ये स्कोर बनाया था जून 1999 के अंदर। अगला क्वेश्चन देखिए कि भारत के द्वारा एक मिलिट्री एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट करवाई गई है, जिसका नाम है युद्धाभ्यास, और भारत के साथ यूएसए जो है वो इसमें पार्टिसिपेट करता है। इसमें 300 सोल्जर जो हैं, उन्होंने इसके अंदर पार्टिसिपेट किया है। थोड़े दिन पहले मैंने आप लोगों को मालाबार युद्धाभ्यास भी करवाया था। मालाबार युद्धाभ्यास के अंदर यूएसए और इंडिया तो शामिल होते ही हैं, साथ में जापान और ऑस्ट्रेलिया जो है वो भी दोनों शामिल होते हैं। तो ये इसका सेवनटीन्थ एडिशन है युद्ध अभ्यास का। तो युद्ध अभ्यास ही इसका नाम है, गलत मत कर देना आप लोग इसके अंदर। युद्ध अभ्यास जो है इसका नाम है और चौदह दिन जो है ये मिलिट्री एक्सरसाइज चलने वाली है। चलिए अगस्त मंथ के हम लोग करंट अफेयर को रिवाइज कर लेते हैं। टोक्यो पैरालंपिक के अंदर पैरा खिलाड़ियों का दल भेजा गया है, कितने वो है 54, और इसमें भारत की जो रैंक थी वो कौन सी थी? ट्वेंटी फोर्थ रैंक थी भारत की। नेक्स्ट बुक देखिए, accelerating India seven years of Modi government. ये बुक जो है इसका विमोचन रिलीज किया गया था एम वेंकैया नायडू के द्वारा। भारत का पहला drone forensic lab and research centre जो है वो कहां पे खोला गया है? तिरुवनंतपुरम के अंदर खोला गया है। महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए सोन चिरैया ब्रांड और लोगों को किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो ministry of housing and urban affairs के द्वारा। पाकिस्तान की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रिवाइज इसीलिए ही किया जाता है कि जो क्वेश्चंस आप लोग पहले के भूल रहे हैं उनको वापस से रिवाइज करें। इसीलिए आप लोग को याद रखना है कि पाकिस्तान की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश जो है वो कौन बनी है? आयशा मलिक बनी है। आईबीएसए पर्यटन मंत्रियों की बैठक का आयोजन किस देश में किया गया है? तो रिसेंटली इंडिया के अंदर हुआ है, आप लोगों को पता ही होगा। हाल ही में तालिबान ने किस देश के दूसरे सबसे बड़े शहर कंधार पर कब्जा कर लिया है? तो वो है अफगानिस्तान। हाल ही में किस ऑर्बिटर ने चंद्रमा की सतह पर पानी के अणुओं का पता लगाया है? तो वो है चंद्रयान टू। देश में अगले साल 1 जुलाई 2022 से किस चीज पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाने की घोषणा की गई है? तो सिंगल यूज प्लास्टिक जो है इस पर प्रतिबंध लगा दिया जाएगा। भारत की आजादी की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में किस तिथि तक आजादी का अमृत महोत्सव मनाया जाएगा? तो 12 मार्च, जिस दिन से दांडी यात्रा यात्रा प्रारंभ हुई थी तो 12 मार्च से लेकर 15 अगस्त 2022 तक इसको सेलिब्रेट किया जाएगा। ठीक है तो 15 मार्च 5 अप्रैल तक 15 12 मार्च से 5 अप्रैल तक तो दांडी मार्च किया गया था और अब जो है वो 15 अगस्त 2022 तक इसको सेलिब्रेट किया जाएगा। 16 अक्टूबर के हम लोग करंट अफेयर को रिवाइज कर लेते हैं। वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन के नए अध्यक्ष जो हैं वो संजय जिंदल बने हैं। अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस जो है 14 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। अट्ठावनवे renewable energy country attractiveness index 2021 में भारत का स्थान कौन सा रहा है? तीसरा रहा है। किस राज्य के चंबा चप्पल, लाहौली निटेड जुराब और दस्ताने को जीआई टैग दिया गया है? तो वो है Himachal Pradesh. ISSF junior world championship 2021 का आयोजन जो है वो लीमा पेरू के अंदर हुआ है। ग्लोबल बिजनेस सस्टेनेबिलिटी लीडरशिप के लिए प्रतिष्ठित सीके प्रहलाद पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पर सत्य नडेला जो है ये करेक्ट आंसर होगा, मतलब ए जो है वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, बैक्टीरिया वायरल संक्रमण की निगरानी के लिए देश की पहली वन हेल्थ कार्यक्रम की शुरुआत किसने की है? तो डीबीटी मतलब डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी। किसे अनानास, मतलब आप लोग जानते हो कि अनानास पाइनएप्पल, तो पाइनएप्पल से चमड़ा बनाने के लिए पेटा इंडिया अवार्ड जो है ये किसको दिया गया है? तो जेम्स पी के संगमा को दिया गया है। भारत का पहला पहला अटल सामुदायिक नवाचार केंद्र जयपुर में शुरू किया गया है। अक्टूबर 2021 में किस कंपनी ने देश भर में माइक्रो एटीएम शुरू करने की घोषणा की है? तो वो है कोटक महिंद्रा बैंक। ये कल का हमारे StudyGlows क्वेश्चन था कि ट्विटर ऐप का भारतीय वर्जन जो है वो कौन सा है, तो आप लोग याद रखना कू ऐप जो है ये इसका भारतीय वर्जन है। मुझे कमेंट सेक्शन में ये भी आप लोग बताइए कि ये जो कू ऐप है ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है। आज का आप लोगों के लिए StudyGlows क्वेश्चन है कि एनी अवार्ड 2020 से किसे सम्मानित किया गया है। बस आप लोगों के लिए हिंट इतना है कि इनको भारत रत्न दिया जा चुका है। तो चलिए कमेंट सेक्शन में मुझे इसका आंसर जरूर बताइएगा। क्वेश्चंस का क्विज जो है वो आप लोगों के लिए अवेलेबल होगा टेलीग्राम चैनल पर दीपक इंदौरा ऑफिशियल पर, तो उसे ज्वाइन करना है और क्विज को अटेम्प्ट करना है। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेकर आता है। नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है। तो चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन लेक्चर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.